Our next issue is how to operate within GERM limitation. अब ये जो हमारी जर्म मूवमेंट है, ग्लोबल एजुकेशनल रिफॉर्म मूवमेंट, इसमें बहुत से पॉजिटिव पहलू भी हैं, यानी दुनिया के तमाम बच्चों को बराबर के सीखने के हकूक़ मुहैया करना और सबके लिए एक जैसी सहूलियात मुहैया करना, सबको दायरा तालीम में लेके आना। लेकिन जब हम इन काफ़ी सारे इश्यूज़ को जो अभी पिछली असबाक में हम डिस्कस करके आए हैं, इन इनको आपस में कैसे हम एक साथ लेके चल सकते हैं कि हम उस मूवमेंट का हिस्सा भी बने ताकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो दायरा तालीम में आएँ और साथ साथ हम इनकी नुकसानात से भी बच सकें और अपने बच्चों पे गैर ज़रूरी बोझ ना डालें। तो हम ये कहते हैं कि जी limit situations are impediments to transforming action. वो जो लिमिट सिचुएशन है कि भाई आपको यही करना है, इतना पढ़ाना है, इतने आउटकम्स लेके आने हैं, ये सब्जेक्ट पढ़ाने हैं, वो ये कहते हैं कि ये हमें अपने जो असल एक्शन हमने लेना था, जो असल ट्रांसफॉर्मेशन हमें बच्चे के किरदार की करनी थी, उसमें ये हैम्पर कर रहा है। और साथ जो स्टेटस को है, यानी जिस तरह से सब लोग एक असूल के तहत काम कर रहे होंगे और सब लोग एक ही स्टैंडर्ड पे काम कर रहे होंगे, उसी को बरकरार रखने का तरीका है। तो क्या करना चाहिए? इस पे नेगोशिएशंस होनी चाहिए, इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी आनी चाहिए, रूल्स के अंदर इक्विटी आनी चाहिए। जहाँ कहीं के बच्चे मुख्तलिफ सहूलियात के हामिल हैं उनको उसी तरह की तालीम देना चाहिए। अब thinking for new ways of merging play and academics, तो ऐसा भी तो हो सकता है ना कि हम उन स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हुए अपने लिए कुछ ऐसा नया बनाएं, कोई तीसरा तरीका इख्तियार करें जिसमें हम प्ले को भी शामिल करें और एकेडमिक्स को भी। बच्चे खेलें भी ज़रूर और इसके साथ साथ उनके एकेडमिक्स के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो भी पूरे हों। ठीक है। Overcoming limit situation and dissolving the limitation. तो हमारा नेक्स्ट कंसर्न क्या है कि हम अब इस लिमिटेशन को ओवरकम करें और किसी ना किसी तरह से इन लिमिटेशंस को ख़त्म करें, लेकिन स्टैंडर्ड्स को भी हम अचीव करें। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? सबसे पहला तो हम ये कि हम बच्चों का जो कॉन्टेक्स्ट है, वो कहाँ के रहने वाले हैं, वो क्या कर रहे हैं, उनके हालात कैसे हैं, इसकी हम उसको रिस्पेक्ट देंगे। Being professional and concern for children, और अगर हम प्रोफेशनल्स हैं और हम अपने बच्चों की तरबियत के बारे में कंसर्न हैं तो हम बहुत से मसाइल का हल टीचिंग लर्निंग लेवल पे क्लासरूम के अंदर कर सकते हैं। डायरेक्टिंग अर्ली चाइल्डहुड लीडरशिप, और अगली ये जो लीडरशिप है ये it's dual side, it's on the educator side, जो हमारा टीचर है अर्ली चाइल्डहुड का, उसको भी लीडरशिप सिखानी है और बच्चे के अंदर भी लीडरशिप पैदा करनी है। यानी अपने सलाहियतों की बेहतरीन नशोनुमा लेके वो दूसरों के दूसरों की रहनुमाई करे, आगे चले, अपने मसाइल को हल करे, अपने सारे जो फंक्शंस हैं उनको वो बेहतर तरीके से अदा करे और साथ में दूसरे लोगों को भी लेके चले, एक कम्युनिटी को, कोलैबोरेशन को, ग्रुप को भी लेके चले।
So early childhood policy and services can not be effective or of high quality as an isolated policy, but are a part of wider social picture. यानी दुनिया के जो स्टैंडर्ड्स हैं, ख्वाह वो नेशनल हैं ख्वाह वो इंटरनेशनल हैं, किसी भी मुल्क के, उसको हम पॉलिसी के तौर पर नहीं ले सकते क्योंकि वो आइसोलेटेड नहीं है। हमारे ही माशरे से जन्म लिया है ना, पॉलिसी बनाने वाले भी हमारे ही माशरे का हिस्सा हैं, हमारे ही असातिज़ा और उनके ऊपर जो काम करने वाले हैं वो लोग उसका हिस्सा हैं। तो ऐसी सूरत में दोनों को, ग्रास रूट लेवल को और पॉलिसी लेवल को मर्ज करना है और इनके अंदर निगोशिएशंस करने हैं, इनके अंदर मीटिंग्स हों या मिल बैठ के बात करें। जो हमारे ऑथर्स हैं, जो हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं, वो बात करें पॉलिसी मेकर से कि कौन कौन से ऐसे स्टैंडर्ड्स हैं जिनको अचीव किया जा सकता है और कहाँ पे उनको एकेडमिक फ्रीडम की फ्रीडम की ज़रूरत होगी। सो, वो बच्चे जिनको हम आ, चाहते हैं कि उनकी सारी एक मुकम्मल होलिस्टिक नशो नुमा हो, तो हमें उन स्टैंडर्ड्स को भी वैसे ही मोल्ड करना होगा जिस तरह से हम अपने कॉन्टेक्स्ट में बेहतर तरीके से अपने बच्चों की तरबियत कर सकें। सो, अब ये बहुत ज़रूरी है कि हम जर्म की जो मूवमेंट है उसको एज इट इज़ नेगेटिव नहीं लें, लेकिन जो उसके इश्यूज़ हैं, जहाँ पे उसके कंट्रोल के साथ हमारे प्रॉब्लम हैं, उनको रिजॉल्व करें क्लासरूम विद इन प्रैक्टिसेस के साथ, पॉलिसी मेकर्स के साथ नेगोशिएशंस के साथ, और उस फ्लेक्सिबिलिटी के साथ या प्रोफेशनलिज्म के साथ जो विद इन क्लासरूम हम बेहतर तौर पे कर सकते हैं।